तो दोस्तों, अगर आप अपने yono sbi का username and password bhul gaye हो तो किस तरीके से आप अपने yono sbi का username and password आप पता कर सकते हो, चलिए हम आपको वीडियो में बताते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अपने yono sbi का username and password पता करने के लिए इसके लिए सिंपली आपको गूगल को ओपन करना है। गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च कर लेना है S B I net banking, right. तो जैसे आप यहाँ पर S B I net banking search करेंगे, आपको दोस्तों फर्स्ट पे एस बी आई बैंक की नेट बैंकिंग मिल जाएगी। आप इस पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप नीचे कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब देखो गाइज, आप चाहे yono sbi ऐप में लॉगिन कर रहे हैं या फिर इस तरीके से एस बी आई के नेट बैंकिंग में लॉगिन कर रहे हैं, दोनों का username and password same एक ही होता है। तो आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर हमें अपना username and password पता करना है। इसके लिए आपको नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा forgot username and login password. आप देख सकते हो। तो आपको यहाँ पर नीचे forgot username and login password पर क्लिक करना होगा। गाइस, जैसा आप क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा। मैं थोड़ा इसको जूम करता हूँ। हाँ, अब दोस्तों यहाँ पर सिंपल आपको सेलेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप forgot my login password इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में सबसे पहले forgot username को सिलेक्ट करेंगे, राइट। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपना username पता करेंगे एंड उसके बाद में हम यहाँ पर अपना password पता करेंगे। तो forgot username को सिलेक्ट करेंगे, फिर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप अपना सी आई एफ नंबर डालेंगे। उसके बाद में आप कंट्री सेलेक्ट करेंगे इंडिया एंड यहाँ पर दोस्तों आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना, जो नंबर आपके S B I bank account में लगा हुआ है। फिर ये जो कैप्चा लिखा हुआ है ये देख के डालकर सबमिट करेंगे। सी आई एफ नंबर आपके पासबुक पे लिखा रहता है तो आप देख के डाल देना। तो चलिए ये इन्फॉर्मेशन मैं एंटर करता हूँ, फिर मैं आपसे आगे मिलता हूँ। सो गाइज, मैंने यहाँ पर अपनी डिटेल एंटर कर दिया हूँ। फिर आप नीचे सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओ टी पी आएगा। उस ओ टी पी को यहाँ पे डालकर सबमिट करेंगे। जैसे आप ओ टी पी डाल के कंफर्म करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपका username शो हो जाएगा। आप देख सकते हो यह है हमारे yono sbi का username. For security reason मैंने अपना username हाइड कर दिया हूँ because username share नहीं कर सकता हूँ। तो login username is and इसके आगे ये जो है ये हमारा username है। तो इस username नेम को आप कहीं नोट कर लीजिएगा एंड यहाँ से सिंपली बैक आइएगा। ओके, तो अभी हम यहाँ पे इस पेज को कट करते हैं एंड बैक आते हैं। तो इस तरीके से आपको अपने yono sbi का username पता चल जाएगा। अब चलिए हम पता करते हैं अपने username का password, है ना, लॉगिन करने के लिए। तो सिंपल आप वहीं पे आ जाना, S B I net banking search करेंगे एंड आएंगे वहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर forgot username password इस पर दोबारा से क्लिक करेंगे। एंड अब की बार में दोस्तों यहाँ पर आपको forgot my login password को सेलेक्ट करना है। वैसे ऑलरेडी ये सेलेक्ट रहता है तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, राइट। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी इन्फॉर्मेशन डालना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको username डालना है, जो कि username आपको अपना पता चल चुका है। अपना username डालेंगे, उसके बाद में आप अपना अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद में आप कंट्री अपनी सेलेक्ट करेंगे इंडिया, है ना, तो इंडिया से हूँ, इंडिया सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, जो नंबर आपके अकाउंट में लिंक है। उसके बाद में आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, यहाँ पर जो कैप्चा लिखा है वो डालेंगे, सबमिट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सही डालना जो आपके पैन आधार पे है, राइट। सो चलिए ये डिटेल मैं एंटर करता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। सो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपनी डिटेल एंटर कर दिया हूँ, फिर यहाँ पर मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके नंबर पर फिर से एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे। तो ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर आप कन्फर्म पर क्लिक करेंगे तो अभी आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला आपको मिल जाएगा यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल एंड दूसरा आपको मिल जाएगा यूजिंग प्रोफाइल password एंड तीसरा आपको मिल जाएगा reset your login password with branch assistance. तो यहाँ पर आप तीन तरीके से yono sbi का password यहाँ पर रिसेट कर सकते हो, पता कर सकते हो। सो सबसे आसान है एटीएम कार्ड वाला। तो यहाँ पर दोस्तों आप फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स, उसके बाद में आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो अगर आपको यहाँ पर प्रोफाइल password पता है तो उसको भी सिलेक्ट करके कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर एटीएम के थ्रू कर लूँगा, सही रहेगा। तो जैसे आप सबमिट करेंगे आपके सामने ऐसा न्यू पेज आ जाएगा, आपका एटीएम शो हो जाएगा। देन आप इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर आप कंफर्म करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना कार्ड होल्डर नेम यानी अपना नेम डालना पड़ेगा एंड आपके एटीएम कार्ड की जो एक्सपायरी डेट है वो डालना होगा। फिर आपके एटीएम का जो पिन है वो डालेंगे। ये जो कैप्चा लिखा हुआ है ये डालकर प्रोसीड करेंगे। तो चलिए मैं फटाफट से एंटर करता हूँ। तो अभी मैंने यहाँ पर अपनी डिटेल डाल दिया हूँ। फिर यहाँ पर आप नीचे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे एंड जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे आप थोड़ा सा वेट करना यहाँ पर, आप यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे, ये पेज अभी रिफ्रेश होगा एंड आपके सामने password सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो हमारे सामने password सेट करने का ऑप्शन आ चुका है, देख सकते हो इंटर न्यू लॉगिन password. तो आप दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एक password सेट कर लेना होगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों आप जो ऊपर password डालेंगे सेम उसी password को नीचे डालेंगे, फिर आप सबमिट करेंगे और आपके yono sbi का password सेट हो जाएगा। तो चलिए मैं एक password सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हमने एक password डाल दिया हूँ, फिर यहाँ पर मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ एंड जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे सक्सेसफुली आपके yono sbi का password सेट हो जाएगा। आप देख सकते हो password सेट हो चुका है। तो बस आप यहाँ पे सिंपली बैक चले आएंगे, आपका काम फिनिश हो चुका है। अब आप सिंपल यहाँ पर yono sbi ऐप को ओपन करेंगे एंड आपने अभी जो अपना username and password set किया है इसको डालकर लॉगिन करेंगे एंड आप yono sbi में लॉगिन हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने yono sbi का username and password पता कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड गाइस चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। चलिए दोस्तों हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, अब तक के लिए जय हिंद जय भारत।